हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel all Indian jobs पे। और आज हम फिर से आपके लिए सामान्य हिंदी की टेस्ट सीरीज़ लेके आए हैं। ये टेस्ट सीरीज़ नंबर टेन है। इससे पहले अगर हम आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हम जितने भी नए वीडियोज़ अपलोड करें आप उससे नोटिफाइड रहें। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी जानने के लिए या फिर आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए इसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं। तो इसी के साथ हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, जस दूल्हा तस बनी बराता का सही अर्थ होगा। ऑप्शन ए, संगठन से ही कार्य सिद्ध होता है। ऑप्शन बी, सुंदर वस्तु के साथ ही सुंदर वस्तु का मेल होना। ऑप्शन सी, सभी साथी एक ही जैसे, या ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए, संगठन से ही कार्य सिद्ध होता है। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, और हमारा अगला क्वेश्चन है, कनक कनक से ते सौ गुनी मादकता अधिकाय में कौन सा अलंकार है? ऑप्शन ए अनुप्रास अलंकार, ऑप्शन बी उपमा अलंकार, ऑप्शन सी यमक अलंकार या ऑप्शन डी रूपक अलंकार। हमारा राइट आंसर यहाँ ऑप्शन सी यमक अलंकार। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंसू का बहुवचन क्या होगा? ऑप्शन ए आंसू, ऑप्शन बी आंसुए, ऑप्शन सी आंसुओं या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। हमारा राइट आंसर है यहाँ ऑप्शन सी आंसुओं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? ऑप्शन ए सूर्यानी, ऑप्शन बी सूर्या, ऑप्शन सी सूर्याई या ऑप्शन डी सूर्यो। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी सूर्यो। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्द का चयन कीजिए। ऑप्शन ए स्थापना, ऑप्शन बी स्वदेश, ऑप्शन सी अध्याय या ऑप्शन डी अपराध। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी अपराध। तो फ्रेंड्स, हमारे पास यहाँ पे अगले क्वेश्चंस के लिए निर्देश दिया गया है कि निम्नलिखित शब्दों में से सही संधि विच्छेद का विकल्प चयन कीजिए। तो हमारा शब्द है इत्यादि। ऑप्शन ए इत्य जोड़ आदि, ऑप्शन बी इति जोड़ आदि, ऑप्शन सी इत जोड़ आदि या ऑप्शन डी इति जोड़ आदि। तो हमारा राइट आंसर है यहाँ ऑप्शन डी इति जोड़ आदि। अगला क्वेश्चन है हमारा सदैव। उसका ऑप्शन है ऑप्शन ए सदा जोड़ एव, ऑप्शन बी सदा जोड़ एव, ऑप्शन सी सद जोड़ एव या ऑप्शन डी सता जोड़ एव। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए सदा जोड़ एव। अगला क्वेश्चन है हमारा अत्याचार। ऑप्शन ए अति जोड़ अचार, ऑप्शन बी अत्य जोड़ अचार, ऑप्शन सी अति जोड़ आचार या ऑप्शन डी अत जोड़ आचार। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी अति जोड़ आचार।
तो फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन के लिए यहाँ पे फिर से निर्देश दिया गया है। निम्नलिखित प्रश्नों में से एक शब्द की वर्तनी के चार चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक विकल्प सही है, सही विकल्प का चयन कीजिए। ऑप्शन ए अत्याधिक, ऑप्शन बी अत्याधक, ऑप्शन सी अत्यधिक या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी अत्यधिक। अगले ऑप्शन है हमारे Madhusudan, option B Madhusudan, option C Maqsudan या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। हमारा राइट आंसर है option A Madhusudan. Next option है यहाँ पे ऑप्शन ए अध्ययन, ऑप्शन बी अध्ययन, ऑप्शन सी अध्येता या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी अध्ययन। तो यहाँ पे अगले क्वेश्चंस के लिए फिर से निर्देश दिया गया है। दिए गए प्रत्येक वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति उसी वाक्य में रेखांकित शब्द के उपयुक्त विलोम द्वारा की जानी है। इसके लिए चार चार विकल्प प्रस्तावित हैं। उचित विकल्प का चयन कीजिए तथा उत्तर पत्रिका में तदनुसार कला कीजिए। तो इसके फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय दृष्टि आध्यात्मिक है जबकि पाश्चात्य दृष्टि का आधार डैश है। ऑप्शन ए भौतिक, ऑप्शन बी पदार्थवादी, ऑप्शन सी निराशावादी या ऑप्शन डी विभाजन। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए भौतिक। अगला क्वेश्चन है हमारा, स्वच्छ जल के अभाव में हमें डैश जल पीकर ही प्यास बुझानी पड़ी। ऑप्शन ए दूषित, ऑप्शन बी तप्त, ऑप्शन सी शीतल या ऑप्शन डी उष्ण। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए दूषित। अगला क्वेश्चन है हमारा, 15 अगस्त 1947 को भारत ने परातंत्रता की जंजीरें तोड़कर डैश प्राप्ति की। ऑप्शन ए स्वतंत्रता, ऑप्शन बी पराधीनता, ऑप्शन सी स्वच्छंदता या ऑप्शन डी संवैधानिकता। अगर आपको इसका राइट आंसर पता है तो हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं। क्वेश्चन नंबर 89 का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है। तो फ्रेंड्स, अगले जो हमारे क्वेश्चंस हैं उसमें जो य र ल व दिया गया है वो व्यवस्थित क्रम में नहीं है, इन्हें ध्यान से पढ़ना है और दिए गए विकल्प में से उचित क्रम चुनना है जिससे सही अनुच्छेद का निर्माण हो। तो मैं क्वेश्चन पढ़ती हूँ। साहस और आत्मविश्वास के साथ जीना ही सच्चा जीवन है। ऐसे व्यक्ति के सामने पहाड़ भी अपना सिर झुका लेते हैं। एक बार असफल होने पर भी नई उमंग, नए विश्वास व नए साहस से फिर प्रयत्न करता है और दूसरा दुराशा उसके पास तक नहीं भटकती।
साहसी व्यक्ति कभी भी अपना कर्म नहीं छोड़ता। ऐसे व्यक्ति ही अपने राष्ट्र व समाज के नेता होते हैं। तो इसमें ऑप्शन ए है ल य र व, ऑप्शन बी य व ल र, ऑप्शन सी व र य ल या ऑप्शन डी र ल व य। हमारा राइट आंसर है यहाँ ऑप्शन सी व र य ल। तो इसी के साथ मैं आंसर पढ़ के बताती हूँ आपको। पहले, साहस और आत्मविश्वास के साथ जीना ही सच्चा जीवन है। साहसी व्यक्ति कभी भी अपना कर्म नहीं छोड़ता। एक बार असफल होने पर भी नई उमंग, नए विश्वास व नए साहस से फिर प्रयत्न करता है। ऐसे व्यक्ति के सामने पहाड़ भी अपना सिर झुका लेते हैं और दुराशा उसके पास तक नहीं फटकती। ऐसे व्यक्ति ही अपने राष्ट्र व समाज के नेता होते हैं। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो मैं आपको पढ़ती हूँ। वन, मानस सिंधु में उठने वाली स्मृति तरंगे य जो कभी हमारे थे, र पर वे अपना मूक भाषा में एक संदेश हमें दे जाती हैं, ल और उन क्षणों को व काल के विषम तट से टकराकर विलीन भले ही हो जाए, सिक्स पुनर्जीवित सा कर जाती है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए ल य र व, ऑप्शन बी र ल व य, ऑप्शन सी व र ल य या ऑप्शन डी य व र ल। हमारा राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी व र य ल। तो आपको फिर से अनुच्छेद पढ़ के बताती हूँ। पहले वो सॉरी पहले हमें वन नंबर पढ़ना चाहिए। मानस सिंधु में उठने वाली स्मृति तरंगे काल के विषम तट से टकरा कर विलीन भले ही हो जाएं, पर वे अपनी मूक भाषा में एक संदेश हमें दे जाती हैं और उन क्षणों को जो कभी हमारे थे पुनर्जीवित सा कर जाती हैं। तो इसी के साथ चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एक, मधुर और सागर के बीच अपनापन खेजने में सरिता की जो कठिनाई होती है, य वह बेचारी बार बार अपने गंतव्य को भूल सी, र छिड़े खाकर लौट लौट जाना चाहती है, ल मरुस्थल की अनंत प्यास बुझाने के लिए, व इसे आज तक कोई नहीं जान पाया, छ पर स्वयं अपनी ही बनाई तटों कारा बहने के लिए विवश है। ऑप्शन ए व य ल र, ऑप्शन बी य व र ल, ऑप्शन सी र ल य व या ऑप्शन डी ल र व य। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए व य ल र। तो मैं आपको अनुच्छेद पढ़ के सुनाती हूँ। मधुर और सागर के बीच अपनापन खोजने में खेजने में सरिता की जो कठिनाई होती है, इसे आज तक कोई नहीं जान पाया है। वह बेचारी बार बार अपने गंतव्य को भूल सी जाती है।
मरुस्थल के अनंत प्यास बुझाने के लिए पचड़े खाकर लोट लौट जाना चाहती है, पर स्वयं अपनी बनाई तटों की कारा में बहने के लिए विवश है। तो फ्रेंड्स, अगले प्रश्नों के लिए हमारे पास फिर से यहाँ निर्देश दिया गया है। प्रत्येक समूह में चार चार शब्द दिए गए हैं। इनमें तीन शब्द पर्यायवाची हैं, एक भिन्नार्थी है। आपको भिन्नार्थी शब्द का चयन करना है। ऑप्शन ए आम्र, ऑप्शन बी अमृत फल, ऑप्शन सी पुंगी फल या ऑप्शन डी रसाल। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी पुंगी फल। इन चारों ऑप्शंस में से ये एक अलग ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन का ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन ए कपड़ा, ऑप्शन बी अंबर, ऑप्शन सी पट, सॉरी यहाँ पे र मिसप्रिंट हो गया, यहाँ पे पट होना चाहिए, और ऑप्शन डी दुपट्टा। तो हमारा राइट आंसर यहाँ ऑप्शन डी दुपट्टा। अगले क्वेश्चन के लिए ऑप्शंस दिए गए हैं, ऑप्शन ए कंदर्प, ऑप्शन बी रति, ऑप्शन सी कामदेव या ऑप्शन डी मार। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी रति। तो फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चंस के लिए फिर से यहाँ पे निर्देश दिया गया है। निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से सही विकल्प का चयन कीजिए। लेखक, ऑप्शन ए अन, ऑप्शन बी अन्य, ऑप्शन सी अक या ऑप्शन डी अक्कड़। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी लेखक में अक प्रत्यय का प्रयोग किया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा पाठक, ऑप्शन ए अक्कड़, ऑप्शन बी अक, ऑप्शन सी आका या ऑप्शन डी आड़ी। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी अक। अगला क्वेश्चन है हमारा गायक, ऑप्शन ए आऊ, ऑप्शन बी आक, ऑप्शन सी अक या ऑप्शन डी आका। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी अक। तो फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन के लिए फिर से निर्देश दिया गया है। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर के रूप में चार चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक ही सही है, सही विकल्प का चयन कीजिए। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, काव्य में कितने रस माने जाते हैं? ऑप्शन ए छः, ऑप्शन बी सात, ऑप्शन सी आठ या ऑप्शन डी नौ। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी नौ। लास्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, गणों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी सात या ऑप्शन डी आठ। हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी आठ। तो इसी के साथ फ्रेंड्स आज का हमारा क्वेश्चन समाप्त होता है। अगर हम आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे नए वीडियो अपलोड हो और आपको साथ ही नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिखें। साथ ही जो हमने आपके लिए क्वेश्चन दिया है 89 नंबर क्वेश्चन, उसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं। धन्यवाद।